Aum Shanti Aum Shanti Aum Shanti Aum Shanti हम सभी संसार में पद्मा पदम भाग्यवान हैं, अपने भाग्य को देख कर तुम उस्क्राओ सोचें, इस जीवन में हमने इन आखो से क्या-क्या देखा जो चारो युगों में कभी नहीं देखा जा सकता, वो इन आखों से देखा प्रभु पालना में हमारा जीवन पला, उसने बाप रूप से हमारी पालना की सिक्षक रूप से ज्ञान देकर बहुत पालना की और सदगुरु के रूप में गाइड करके, वरदान देकर, सक्तियां देकर हमें पालना में संपन्द किया सोचने की बात है, ऐसी स्रेष्ट पालना चारो युगों में किसी को नहीं मिलेगी कभी राजाई घर में हमारी पालना होगी, तो किसी की पालना साउकार घर में होगी और उन लोगों के भाग पर विचार करें जिनकी पालना गरीब घरों में होती है जो मन चाही बातों को नहीं कर सकते, वो पढ़ना चाहें, वो दिमान हो, तो पढ़ नहीं सकते, अच्छा भोजन नहीं खा सकते, उनके पास साधन नहीं होते हैं, हमारी पालना हो रही है परमात्मा के द्वारा, राजाओं से भी बड़ी पालना, जिसमें उसने हमें संपोन सुख भी दे-दिया है, सकतीयां भी दे-दी हैं, अपना प्यार भी दिया और बहुत स्त्रेष्ट ग्यान दिया है, हम प्रभू पालना में पल रहे हैं, सवेरे बापा कर हमें उठाते हैं, रात को सुलाते हैं फिर पढ़ाने आते हैं ब्रह्मा भोजन खिलाते हैं और बाबा ने कहा कोई वच्चा दुखों में आशु बहाए तो आकर उसके आशु भी पहुचते हैं दुनिया वाले अगर ये सुनें तो कहेंगे ये कौन हैं भगवान इनके लिए खाली बैठा है क्या और बाबा ने इसका स्वैम उत्तर दिया था उन्हीं के सब्दों में कि तुने कहें दो भगवान इस समय हमारे लिए खाली ही बैठा है सोच लें जिनके लिए भगवान खाली बैठा हो उन्हें स्वैम क्या कर लेना चाहिए और बाबा का कैसे लाब उठा लेना चाहिए उसको यूज कर लेना चाहिए उसका अहवान करके अपने बिगडे हुए काम समार लेने चाहिए स्वैम को वर्दानों से भड़ लेना चाहिए उससे मन चाहिए शक्तियां प्राप्त कर लेनी चाहिए तो हमारे पास ऐसा ही सद्विवेख है जिससे हम बाबा की स्रेष्ट पालना का इस महरवानी का संपूर्ण लाब उठा सकते हैं तो हमें याद रखना है बाबा हम पर महरवान हुआ है वो हम पर बहुत खुश हुआ है हमें उसकी इस महरवानी का कैसे फाइदा उठाना चाहिए बाबा ने खुद कह दिया है बाब बंधा हुआ है बच्चे बुलाएं तो बाब को आना ही पड़े और हम सब तो उसके लाड़ ले हैं किसी मा को भी कोई प्यारा बच्चा बुलाता हो रात को बारा एक बजे भी तो मा जक कर दोड़ी चली जाती है हम तो भगवान के प्यारे बच्चे हैं जब हम उसको बुलाएंगे तो वो दोड़ा चला आता है लेकिन सर्थ के वल इतनी है कि जब वो हमें बुलाता हो जब वो हमें कुछ आदेश देता हो तो हम भी दोड़े चले आते हो उसका हम पर पूर्ण अधिकार हो तो उस पर हमारा भी संपूर्ण अधिकार हो जाएगा बस यह अंतर हम मिटा दें कि हम तो कहें कि बाबा को जब भी हम बुलाएं वो आ जाए लेकिन जब बाबा हमें बुलाए, तो हम सोचने लगें, हम बहाने करने लगें, ये अंतर हमें मिटा देना है, और आज सारा दिन हम बाप दादा को बुलाएंगे, अहवान करेंगे, और अपने सिर पर उसके हाथ को अनुभव करेंगे. बहुत सुन्दर ये अनुभव की बात है, और बाबा ने जो एक अभ्यास और सिखाया है, कि तुम्हें संसार को विन-विन रंगों की किरने देनी होंगी, अर्थाद विन-विन शक्तियों की किरने देनी होंगी, तो आज सारा दिन बाप दादा को बुलाने के साथ ये अभ् और सर्व शक्तिवान हूं, ब्रकूटी सिंगासन पर विराजमान हूं, और मेरे मस्तक से शक्तियों की रंग विरंगी करने निकल कर, सामने फैल रही हैं, सब पर पढ़ रही हैं, वातावन पर भी पढ़ रही हैं, सब चार जो रहे हैं, एक एक मिनट में ये दोनों अभ्यास करेंगे और आज के दिन को आनन्दित बनाएंगे तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम च्छान्टी